Hello everyone, welcome to class five of data interpretation in basic to selection series. इस वीडियो में फिर से मैं आप लोगों के लिए डीआई के डेली तीन सेट लेकर आया हूं। करना शुरू करेंगे बिना टाइम वेस्ट करे हुए। दोस्तों यहाँ पर हमें क्या गिवन है, हमें पांच कॉलेजेस गिवन है इस इस वाली डीआई में, A B C D E. Books given है कि ए बी सी ने सोशल साइंस सोशल साइंस और इंग्लिश की कितनी कितनी बुक्स बेची हैं। प्रॉफिट लिया कि सोशल साइंस की बुक पे कितना कितना प्रॉफिट ले रहा है। ठीक है, इसमें दो सेट आ गए, दो टेबल आ गई हमारे पास डीआई की। देखते हैं क्वेश्चन किस तरह के हैं। Total number of social science books या social book sold in B D and E is what percentage of the English book sold in these schools. B ने total B D E social की बुक्स कितनी सेल करी है, पैंतालीस और पाँच पचास और दस साठ। सोशल की बुक कितनी हो गई, पैंतालीस, पाँच पचास और दस साठ। इंग्लिश की कितनी करी है, तीस, पंद्रह और पंद्रह तीस, तीस और तीस साठ। तो उसकी कितनी परसेंटेज है, साठ सिक्सटी का कितना परसेंट है, हंड्रेड परसेंट है। कम और ज़्यादा नहीं पूछा है, कितना परसेंट है। वन की वैल्यू क्या होगी, सिक्सटी बाई सिक्सटी निकालोगे वन आ जाएगा ना, मतलब हंड्रेड परसेंट है। अगला सवाल देखते हैं। What is the total profit earned on social book on science book from B, C and E if the cost price of one science book is 120? अब आपको टोटल प्रॉफिट निकालना है, बी, सी और ई ने साइंस की बुक्स में कितना टोटल प्रॉफिट लिया है। ठीक है, एक साइंस बुक की प्राइस कितनी है, एक सौ बीस रुपए। अब यहाँ पे आपको प्रॉफिट परसेंटेज में नहीं निकालना, रुपीज में निकालना है। साइंस देखो किस किस का, हम बी सी ई की बात कर रहे हैं। बी ने 25 बुक बेची हैं, सी ने 20 बुक बेची हैं, 25 और 20 45, 25 और 20 45। डी ने 20 बुक बेची हैं, फिर से 20 ऐड करा 65, टोटल बुक हो गई 65। ठीक है, टोटल बुक 65। अब मैं ऐसा भी नहीं कर सकता कि 65 का कर दूं, क्यों? क्योंकि मेरे पास हर कॉलेज ने अलग अलग प्रॉफिट पर बेचा है, तो मेरे को सबका अलग अलग देखना पड़ेगा। बी ने 25 बुक बेची है, 25 बुक पे बी 40% प्रॉफिट ले रहा है, हर बुक पे 40-40% प्रॉफिट लिया होगा। 25 को 40 से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल प्रॉफिट कितना आ जाएगा, 25 चौक 100 होता है, 40 से करेंगे तो 1000 हो गया, 1000 हो गया टोटल प्रॉफिट, 1000%। किसका, 120 का। 120 का 100% कितना होगा, 120 ही होगा। 1000% कितना हो जाएगा 120 का, 1200। सी की तरफ आओ, सी ने 20 बुक बेची है, हर बुक पे सी ने 30% प्रॉफिट लिया है। सी का प्रॉफिट पर बुक 30% है, ये 20 बुक पे 30% लिया, एक बुक पे 30 ले रहा तो 20 बुक पे टोटल 60% लेगा।
सॉरी 600 परसेंट लेगा। 600 परसेंट किसका? 120 का। 120 का 600 परसेंट निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, 6 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, 720, ये तो हुआ 720। आगे देखते हैं डी ने क्या करा, डी ने 20 परसेंट का प्रॉफिट लिया 25 बुक्स पे। 25 बुक पे 20 परसेंट का प्रॉफिट, 25 को 20 से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, 500, 500 आएगा। 120 का 500 परसेंट कितना हो जाएगा, 600। रुपीज इन लैक्स हटा दो क्योंकि ये जो भी कुछ वैल्यूज गिवन है। हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, 1200, 720, 600, 1200 और 1320, 2520 आंसर आ गया। ये टोटल प्रॉफिट लिया है 2520 रुपीज का। आगे चलते हैं। If 120 is the cost price of social book, what is the total selling price of this book earned from A, C and D together? Rupees in lakh वाली चीज यहां पर हटा दो, रुपीज इन लाख हमारे ऑप्शंस में आएंगे, ठीक है। अभी हमारे पास ऑप्शंस नहीं है तो हम रुपीज इन लाख को डिस्कस नहीं कर रहे हैं। 120 रुपए की सोशल की बुक है, ए, सी और डी ने टोटल कितने रुपए का प्रॉफिट लिया है, सॉरी टोटल कितने में इसे बेचा है। ए का देख लो, ए ने 30 बुक बेची है, 40 परसेंट का प्रॉफिट लिया है, मतलब 140 में बेचा है। ए ने बुक कितने में बेची, 30 बुक बेची है, 140 अपॉन हंड्रेड में इंटू 120, ये हो गया। मतलब 140 अपॉन हंड्रेड को तो मैं सेवन बाई फाइव लिख सकता हूँ ना, सेवन, सेवन बाई फाइव लिखा जा सकता है, मतलब three into seven upon five into one twenty ये रहेगा। 5 से ये रहेगा 24 टाइम्स, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन को 24 से मल्टीप्लाई करोगे, ट्वेंटी फोर वन ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर्टी एट और टू फिफ्टी, ये 504 आ गया। ए ने 504 रुपये में बेची है, 504 में बेची है, कुछ गलत तो नहीं कर रहा मैं, सॉरी ये 30 है। ए ने 5040 में बेची है। सी का निकाल लो ऐसे ही, सी ने 15 बुक बेची है, 20% प्रॉफिट पे, 20% का मतलब वन बाई फाइव हो गया। 15 को वन बाई फाइव से पहले मल्टीप्लाई करोगे, सॉरी सिक्स बाई फाइव, यहाँ प्रॉफिट नहीं ले रहा ना, सेलिंग प्राइस निकाल रहे हैं। बी ने 120 पर बेचा है, 120 मतलब सिक्स बाई फाइव हो गया, 20% का प्रॉफिट। पंद्रह into six by five into one twenty. अब जो सिक्स बाई फाइव का फाइव है इसको तो मैं यहाँ डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर सकता था ना, जब मैं पंद्रह इंटू सिक्स बाई फाइव बोल रहा था, थ्री सिक्स एटीन हो जाता, एटीन इंटू वन ट्वेंटी ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, अट्ठारह बारह दो सौ सोलह होता है, टू वन सिक्स और जीरो का जीरो, ये हो गया सी का। डी का अगर निकालेंगे दोस्तों, ये चीज़ आपको ओरली करनी है, कम से कम पेन चलाना है। मैं एक एक स्टेप यहाँ लिख इसलिए नहीं रहा हूँ ताकि आपको एक एक स्टेप लिखने की आदत ना पड़े, आप सोच पाओ, सोचने की कोशिश करो। अगर आप चाहते हो मैं एक एक स्टेप लिखूं तो कमेंट्स में मुझे बोल दो, मैं अगले वीडियोस में एक एक स्टेप लिखने लग जाऊंगा।
बट देन ऐसे तो आपको हर यूट्यूबर करा रहा है ना, एक एक स्टेप करके, उससे तो सिलेक्शन नहीं होगा, इसलिए मैं थोड़ा इस तरह से कराने की कोशिश कर रहा हूँ। आगे देखते हैं, आगे इसमें दिया है डी का। डी ने कितना करा है, डी ने पाँच बुक्स बेची हैं, बीस परसेंट का प्रॉफिट लिया है, मतलब एक सौ बीस अपॉन सौ, छः बटे पाँच, पाँच से पाँच खत्म हो गया, छः से मल्टीप्लाई कर दूंगा, छः से वन ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करना है सेवन ट्वेंटी, तीनों को ऐड कर दूंगा। पाँच हज़ार चालीस में मैं पहले दो हज़ार ऐड करूंगा, सात हज़ार चालीस, सौ ऐड करूंगा सात हज़ार एक सौ चालीस, साठ ऐड करूंगा सात हज़ार दो सौ, उसमें सात सौ बीस ऐड करूंगा, सात हज़ार दो सौ में सात सौ ऐड करा, सात हज़ार नौ सौ, seven nine two zero, seven nine two zero आ गया इसका आंसर। ये कैलकुलेशन भी ओरली करनी है, लिखना नहीं है, जल्दी से जल्दी करना है। अगला सवाल देखते हैं। If one social book, one science book, one English book is costing rupees इतना इतना इतना, then total selling price of these three books in school D is what percent more or less than the total selling price in these three books in school E? Nearest integer में बताना है। अब आप देखो स्कूल डी में टोटल सेलिंग प्राइस कितना होगा। यहाँ पे मैं डी का लिख लेता हूँ, ठीक है। डी ने क्या करा, डी ने सोशल बुक बेची है पांच, पांच सोशल बुक पे बीस परसेंट का प्रॉफिट ले रहा है। डी पांच सोशल साइंस की बुक पे बीस परसेंट का प्रॉफिट ले रहा है। बीस परसेंट का प्रॉफिट का मतलब हो गया छः बटे पाँच, पाँच से पाँच कैंसिल, छः रह गया। सोशल की एक बुक डेढ़ सौ रुपये की है तो छः बुक कितने में बेचेगा, नौ सौ रुपये में। एक्चुअली में बेची तो उसने पांच ही बुक है, बट प्राइसिंग छः की लेगा क्योंकि उसको हमने छः से मल्टीप्लाई कर, हमने अपने प्रॉफिट के हिसाब से उसे छः से मल्टीप्लाई कर दिया। अब डी की साइंस की बुक निकाल लो। डी की साइंस की कितनी बुक्स बिक रही हैं, बीस बुक बिक रही हैं। कितना परसेंट प्रॉफिट ले रहा है, पच्चीस परसेंट ले रहा है। पच्चीस परसेंट मतलब फाइव बाई फोर हो गया। फाइव बाई फोर है, बीस बुक बेची है, बीस से चार कैंसिल हुआ, पांच टाइम्स ट्वेंटी फाइव हो गया। ट्वेंटी फाइव को एक सौ बीस से मल्टीप्लाई कर दूंगा। अब एक सौ बीस से ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करो, आपकी वैल्यू आ जाएगी तीन हज़ार, क्योंकि ट्वेंटी फाइव को बारह से मल्टीप्लाई करने पे तीन सौ आता है। अगला क्या है, इंग्लिश की बुक। डी का आप देखो इंग्लिश की पंद्रह बुक बेच रहा है, दस परसेंट का प्रॉफिट ले रहा है। दस परसेंट का प्रॉफिट का मतलब हो गया इलेवन बाई टेन, ठीक है, इलेवन बाई टेन और उसे सौ रुपये में बेच रहा है, तो ये मेरे पास वैल्यू क्या है यहाँ पे, ये पंद्रह बुक बेच रहा है इलेवन बाई टेन और सौ रुपये में बेच रहा है। एक जीरो से जीरो खत्म, पंद्रह इंटू ग्यारह एक सौ पैंसठ होता है। एक सौ पैंसठ को मैंने दस से मल्टीप्लाई कर दिया, वन सिक्स फाइव जीरो। ये मेरे पास डी ने टोटल पैसा कमा लिया। डी का टोटल पैसा कितना हो गया, जीरो पाँच नौ और छः पंद्रह का पाँच, एक तीन और दो पाँच, ट्रिपल फाइव जीरो रुपये।
अब ई का निकाल लो इन्हीं बुक्स के लिए। ई ने यहाँ पे सोशल साइंस की दस बुक बेची हैं, दस बुक पे उसने तीस परसेंट का प्रॉफिट लिया है, मतलब तीस परसेंट की वैल्यू हो गई three by ten, sorry sorry profit लिया thirteen by ten, selling price निकालेंगे ना, थर्टीन बाई टेन, टेन से टेन खत्म हो गया, थर्टीन बचा, थर्टीन बुक को एक सौ पचास में बेच रहा है, ये हो गया वन नाइन फाइव जीरो। साइंस पर आ जाओ, साइंस की पंद्रह बुक है, बीस परसेंट का प्रॉफिट ले रहा है, छः बटे पाँच, पाँच से ये तीन टाइम कट जाएगा, मतलब तीन और छः था, तीन छः अट्ठारह, अट्ठारह को बारह से मल्टीप्लाई कर दो फिर से टू वन सिक्स जीरो हो जाएगा। इंग्लिश का देख लो, ये पंद्रह है, बीस परसेंट का प्रॉफिट है, बीस परसेंट मतलब छः बटे पाँच ना, तो ये वही वैल्यू रही, अट्ठारह से मल्टीप्लाई करा, अट्ठारह से सौ को मल्टीप्लाई करा, अट्ठारह सौ आ गया। सॉल्व कर लो, पाँच और छः ग्यारह का एक, ये जीरो तो रहेगा ही रहेगा, हासिल एक, नौ और एक दस और नौ उन्नीस का नौ, हासिल एक, दो और तीन पाँच, five nine one zero, five nine one zero उसने यहाँ बेची है, फाइव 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 जीरो यहाँ बेची है। अब तो इसका परसेंटेज निकालना है दोस्तों, ये आप निकाल के मेरे को बताओगे कितना परसेंट है, ये आप लोगों का होमवर्क है कि आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओगे कितना परसेंट का, कितना परसेंटेज कम या ज़्यादा है। मैंने कैलकुलेशन आपको कर दिया, आप ये देख लो कि five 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 zero five nine one zero से कितना परसेंटेज कम है। हम अगले सवाल पर चलते हैं। What is the average number of science books sold by sold in five schools together? ये तो इजी है, बीस पच्चीस बीस बीस बीस, आप देखो यहाँ पे बीस से पाँच ज़्यादा, यहाँ बीस से पाँच कम है, बाकी सब में बीस है, तो एवरेज भी ट्वेंटी आ जाएगा। आगे चलते हैं अब अगले सेट पर। ये वाली डीआई देखते हैं, इसके अंदर हमें क्या गिवन है। इसके अंदर हमें गिवन है कि छः छः अलग अलग क्लब्स के हॉकी प्लेयर्स हैं, टोटल आठ हज़ार है और परसेंटेज एक गिवन है, वो आठ हज़ार किस तरह से छः क्लब्स में है। फिर हमें टेबल बता रखी है स्केटिंग और हॉकी। दोस्तों स्केटिंग हॉकी की नहीं है, ये जो टेबल है ना, this has to be hockey and skating, ये हॉकी है ये स्केटिंग है, ये कुछ इस तरह से है, ठीक है। अब रेशियो लेना है हॉकी प्लेयर्स का नहीं, स्केटिंग प्लेयर्स का पी और एस का। अब आप देखो जो हॉकी का रेशियो है उसको मैं इसके अकॉर्डिंगली देख सकता हूँ। जैसे पी की मैं बात करूं, पी के लिए रेशियो गिवन है अट्ठारह, अट्ठारह परसेंट है, नाइन की वैल्यू अट्ठारह परसेंट है, तो एस की वैल्यू पी की कितनी हो जाएगी, छब्बीस परसेंट हो जाएगा। तो जो पी के स्केटिंग प्लेयर है वो छब्बीस परसेंट है। अब मुझे एस के देखने हैं, एस का दे रखा है दस रेशियो सत्रह, एस का कलर कौन सा है, ये पर्पल वाला, ये वाली वैल्यू बाईस परसेंट, ठीक है। दस की वैल्यू बाईस परसेंट है, this ten, this is equals to twenty two percent, मतलब वन हो गया टू पॉइंट टू। सत्रह की अगर मैं वैल्यू निकालूंगा तो ये हो जाएगा सेवनटीन इंटू टू पॉइंट टू, मतलब thirty four plus three point four, thirty seven point four.
आपको रेशियो लेना है 26 रेशियो 37.4 हो गया या 260 रेशियो 374 हो गया। फर्दर आप इसे 2 से कर दो, ये हो गया 130 और इसका 374 का रेशियो हो जाएगा कितना, 374 का आधा कितना होगा, 167, इसका रेशियो आ जाएगा। 13 का मल्टीपल नहीं बनेगा ये। आगे चलते हैं अगले सवाल पर। ये वाला सवाल देखते हैं दोस्तों। इसमें वो कह रहा है find the difference between the total number of players who play hockey in club Q and R together to that of total number of players who play skating in club Q and T together. अब आप एक चीज़ देखो, हॉकी के टोटल प्लेयर्स कितने हैं क्यू में और आर में। क्यू की अगर मैं बात करूं, मैं यहाँ लिख देता हूँ हॉकी स्केटिंग क्यू आर, ठीक है। क्यू की अगर मैं बात करता हूँ, क्यू आपके पास है 16%, ठीक, और आर की आपके पास वैल्यू आ जाती है 20%। क्लियर है। अब हॉकी और उसका रेशियो देखो 20 इंटू सेवनटीन है एस का, हॉकी और एस का रेशियो 20 रेशियो 17 है, मतलब 16% अगर मैं 8000 का निकालूंगा, 8000 का 16% कितना हो जाएगा, 16 इंटू अस्सी, दैट इज 1440, यही आएगा 8000 का 16%। 8000 का 16% सिक्सटीन एट ज़ा, सॉरी 1280, 1280, it will be 1280। अब 1280 जो है ये 20 की वैल्यू है, this is the value of 20, that mean single unit is 64, single unit 64। ये मेरा बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव है और ऐसे ही करना पड़ेगा। सिंगल यूनिट इज 64, तो 20 यूनिट्स की वैल्यू मेरे पास पता चल जाएगी, मतलब 20 यूनिट्स तो है मेरे पास 1280, सिंगल यूनिट मेरे को पता चल गया। सिंगल यूनिट पता चल गया तो मैं 17 इंटू सिक्सटी फोर करके एस की वैल्यू निकाल सकता हूँ, जो स्केटिंग प्लेयर्स हैं, क्यू के जो स्केटिंग प्लेयर्स हैं उनकी वैल्यू आ जाएगी। नाउ आर के केस में देखो, आर के केस में यहाँ मेरा 20% है और ये वैल्यू मेरी 40% है, मतलब 40 रेशियो 31। तो जो 40 की वैल्यू है, 40 की वैल्यू ऑलरेडी मेरी 1.5 है, सॉरी मतलब 0.5 है। आर का जो मेरे को हॉकी नंबर ऑफ प्लेयर्स है और रेशियो को जब मैं देख रहा हूँ हॉकी और स्क्वैश का, 40 की ऑलरेडी वैल्यू मेरी 20% है, तो 31 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, साढ़े पंद्रह परसेंट, फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट। अब दोस्तों जो ये परसेंटेजेस हैं, परसेंटेज है 8000 का, 8000 का परसेंटेज है ना, परसेंटेज किसका, 8000 का। तो 8000 का 16 और 20 36% अगर मैं निकालूंगा, 36% ऑफ 8000, ये तो आ गया मेरा हॉकी प्लेयर्स का नंबर।
This 36% is hockey player. 17 into sixty four plus साढ़े पंद्रह परसेंट ऑफ आठ हजार, this is the number of skating players. दोनों का डिफरेंस ले लो, आपका आंसर आ जाएगा। कैलकुलेशन मैं नहीं करूंगा, ये आप मेरे को कमेंट्स में बताएंगे इसका आंसर क्या है। इसमें क्या दिया है? Total number of players who play hockey in club P and S together is approximately what percent of the total number of player who play skating in R and U together. P और S का हॉकी का आपको प्लेयर निकालना है, P और S, ठीक है। P हमारे पास कितना है? P हमारे पास है 18%, S हमारे पास कितना है? 22%। P 18%, S 22%। अब एक चीज देखो, जब आपके पास P 18% है, 9 की वैल्यू 18 हो रही है, तो इसकी वैल्यू 26% हो जाएगी। ये चीज तो क्लियर है, ठीक है। S में देखो, नहीं मेरे पास स्केटिंग चाहिए मुझे R और U की, R और U की स्केटिंग चाहिए मुझे, ये 26 वाली स्केटिंग नहीं चाहिए। R और U के लिए R का तो मैंने पीछे निकाला था 15.5%, पिछले ही क्वेश्चन में करा है। U के केस में U की यहां वैल्यू है 10%, 8 की वैल्यू 10% है। 8 की वैल्यू 10% कब आती है? जब 1.25 होती है सिंगल वैल्यू। 15 को 1.25 से मल्टीप्लाई करो, 15 को 1.25 से मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा? 18.75। It will be 18.75. 18.75% of 8000. 18.75% of 8000. या तो नंबर लेकर कैलकुलेट करो, अदरवाइज 18.75 ये है, 15.5 ये है, दोनों वैल्यूज आ गई हैं 34.25%। 34.25% मेरे पास स्केटिंग के प्लेयर्स हैं। हॉकी के प्लेयर्स की अगर मैं बात करता हूं तो मेरे पास नाइन पर, एटीन परसेंट पी में है और पी के साथ कौन सा लिया है? एस, और ट्वेंटी और ट्वेंटी परसेंट एस में है, 38%। दोनों का डिफरेंस ले लो और यहां से परसेंटेज निकाल लो, कितने परसेंटेज का फर्क है। This is 3.75% over 38%। 3.75 by 38 है, इससे आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया? अगले सवाल देखते हैं। इसमें क्या दिया है? Average number of player who play skating in all the given institution except club T. सबका अलग अलग आप स्केटिंग निकाल लो। इसका तो 26% था, इसका भी हमने कुछ निकाला था। आर का हमारे पास 15.5% है। एस के लिए क्या है? एस यहां पर हमारे पास 22%, मतलब 1 की वैल्यू 2.2, इसका हम लोगों ने निकाल दिया था 37.4%। टी का हमें काउंट करना नहीं है, यू का हम लोगों ने अभी निकाला है।
सबको ऐड कर दो, उसका 8000 से परसेंटेज निकाल लो। ये तो हमें करना है, एक्सेप्ट क्लब टी निकालना है ना, बाकी सारे क्लब का निकाल दो टी के अलावा, और जो भी निकलेगा उसको 1 2 3 4 5, उसको 5 से डिवाइड कर दो, आपका आंसर आ गया। क्लियर है? आगे देखते हैं। Find the difference between number of players who play hockey in club T and U together. T और यू में हॉकी कितने लोग खेलते हैं? T is this 14%, U is this, ये हो गए 24% जो हॉकी खेल रहे हैं टी और यू में। इसका एवरेज भी लेना है तो आपका 12% हो गया। अब क्यू और टी का स्केटिंग निकालना है। क्यू का स्केटिंग मैंने निकाला हुआ है, टी का स्केटिंग कैसे निकालूंगा? मेरे पास 14% की वैल्यू तो मैं यहाँ पे निकालूंगा 8000, 14% की वैल्यू 8000 है, यहाँ से मैं 23% निकालूंगा। 14% is equals to 8000, I have to find the value of 23%। फिर टी को यू को ऐड करके डिवाइड बाई 2 करूंगा, एवरेज आ जाएगा, दोनों का डिफरेंस लो। ये कैलकुलेटिव है, कैलकुलेशन मैं नहीं करूंगा, कैलकुलेशन आप लोग मेरे को कमेंट्स में बताएंगे। सॉल्यूशन का तरीका मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट पर चलते हैं, ये वाला सेट देखते हैं, इसमें हमें क्या दिया है। फॉलोइंग लाइन ग्राफ हमें दिया है, वेट लॉस दिया है 5% का in different days of the week में, ठीक है। पी का और क्यू का दे रखा है हमें। जो ये लाइन है ब्लू वाली, ये पी की लाइन जा रही है, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday कितना कितना वेट लॉस करा है। ये वाली लाइन हमारी क्यू, हमारी क्यू की लाइन आ रही है कि इसने 5 दिन में कितना करा है। पहला क्वेश्चन है weight loss by P to that of Q in all the given days together. Total weight loss P का कितना है और क्यू का कितना है, इसको तो मैं ओरली कैलकुलेट कर सकता हूँ। इस वैल्यू को अगर मैं देखूँ तो 100 के बाद 2 पॉइंट ज़्यादा 120 हो गया, यहाँ पर 80 हो गया, यहाँ पर 150 है, ये 160, 170, 180, मेरे को लिखना पड़ जाएगा पी और क्यू, क्योंकि डेटा मुझे कई जगह चाहिए होगा। पी का मंडे हो गया 120, उसके बाद हो गया 80, फिर यहाँ पर हो गया इसका 180, फिर ये थर्सडे का इसका हो गया 150, और यहाँ पर इसका हो जाएगा 210, 220, 220। ये हो गया पी का। क्यू का अगर मैं देखूँ तो 170 से शुरू करूँगा, 170 के बाद ट्यूसडे का क्यू आ जाएगा मेरे पास 100, 110, 120। वेडनेसडे का क्यू मेरे पास आ जाएगा 90, थर्सडे का मेरे पास क्यू चला जाएगा 200 और फ्राइडे का क्यू चला जाएगा 260।
अब ये डेटा मेरे को अपने पास लिख लेना है हर जगह। 120, 140 इसका ये डिफरेंस आया। हमारे पास डिफरेंस कितना लेना है, मैं टोटल ऐड करने की जगह मैं डिफरेंस भी इसका अलग तरह से ले लूंगा। मेरे को डिफरेंस एवरेज का लेना है ना, यहाँ पर डिफरेंस कितना है, P माइनस क्यू ले रहे हैं, ठीक है, P माइनस क्यू। यहाँ पर डिफरेंस आया माइनस ट्वेंटी, यहाँ डिफरेंस आया माइनस फोर्टी, यहाँ पर डिफरेंस आया एट्टी, यहाँ पर डिफरेंस आया माइनस फिफ्टी, यहाँ पर डिफरेंस आया माइनस फोर्टी। अब अगर मैं टोटल डिफरेंस देखूं, माइनस बीस और माइनस चालीस माइनस साठ, फिर माइनस चालीस करा माइनस सौ, माइनस डेढ़ सौ, माइनस डेढ़ सौ प्लस अस्सी, वैल्यू कितना रहा माइनस सत्तर। कितने दिन की बात है, पाँच दिन की, तो मतलब सत्तर अपॉन पाँच कितना हो गया फोर्टीन। एवरेज डिफरेंस फोर्टीन आ गया वेट लॉस का। अगला सवाल देखते हैं। Find the difference between total weight loss by P on Monday and Friday together to that of the total weight loss by Q on Tuesday and Thursday together. अब मैंने आपको बोलता आपके पास वो डेटा लिखा होना चाहिए। अगर वो डेटा लिखा है तो आप इसको सॉल्व करेंगे और इसको सॉल्व करके मेरे को कमेंट्स में बताएंगे। If the average, if the average weight loss by P and Q from Monday to Saturday is 160 and 168, ठीक है, then the total number of weight loss by P and Q on Saturday. Average दे रखा है 160 और 168, तो टोटल वेट लॉस कितना हो जाएगा मंडे से सैटरडे का, P का हो जाएगा 160 इंटू सिक्स नाइन सिक्सटी, और इसके अंदर 48 और ऐड कर दोगे आप 960 में, ये हो जाएगा 1008। ठीक है, ये टोटल वेट लॉस करा है मंडे टू सैटरडे का। मंडे टू फ्राइडे की आपने टेबल बना दी थी पहले क्वेश्चन में, उसकी हेल्प से आप मेरे को कमेंट सेक्शन में इसके आंसर दोगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Total weight loss by both of them on together is approximately what percent of the total weight loss by both of them on Thursday? Tuesday का देना है कि दोनों का मिला के, ट्यूसडे का कितना है, ट्यूसडे का अगर मैं यहाँ पे देखूं, एक वैल्यू मेरे पास 80 है और दूसरी वैल्यू मेरे पास 120 है, टोटल हो गया 200। थर्सडे का अगर मैं देखूं, थर्सडे की एक वैल्यू 200 है, एक 150, ये है 350। ठीक है, मतलब वैल्यू कितनी है, ट्यूसडे की पूछी है थर्सडे के रेस्पेक्ट में, 200 अपॉन 350 कितना हो जाएगा, 200 अपॉन 350 कितना हो जाएगा, 0 से 0 खत्म, four by seven, four by seven बचा, वन बाई सेवन की वैल्यू होती है 14.28%, इसे 4 से मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा 14.28 इंटू फोर, fifty six point something percentage आ जाएगा, 56 या 57। अगला देखते हैं। ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर गलत आ गया है दोस्तों, इस क्वेश्चन को हम कैंसिल आउट करते हैं। इस सेशन में इतना ही है हमारे पास, हमने 3 सेट करे हैं डीआई के। सेकंड सेट के क्वेश्चन थोड़े कैलकुलेटिव थे, वो आपके पीओ प्री में भी आ सकते हैं, SBI PO प्री में भी वैसा लेवल हो सकता है टफ बनाने के लिए, उसका आप मेरे को सॉल्यूशन कमेंट्स में बताएंगे। That's all in this video friends, thank you very much.